Hi students, how are you? Soham sir, Aaradhya classes. हाँ, ये डायलॉग चिपक गया है मुंह पे, हर शूटिंग से पहले मुंह में आ ही जाता है, Soham sir, physics expert, Aaradhya classes. But आज का ये वीडियो कुछ पढ़ाई का नहीं है, आपको कुछ पढ़ा नहीं रहा हूँ। On demand I am making this video. बहुत से बच्चों के मैसेज आए कि सर कैसे प्लान करें स्टडी का, टाइम टेबल कैसे बनाए, हम कितने बजे पढ़े, हमसे नहीं हो पा रहा है, हो पा रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है। ये बहुत सा कन्फ्यूजन्स बच्चों के अंदर चल रहा है। बिल्कुल टेंशन नहीं ले, सोहम सर आ गए ना, अब भी तेरे सारे क्वेश्चन के आंसर करता हूँ। हाँ देख, सबसे पहले तो पढ़ाई है ना, कंटिन्यूटी चाहती है तेरी। कंटिन्यूटी मतलब समझता है, एक बार दबा के बैठ गए ना तो कंटिन्यूस चार पाँच छः घंटे का स्लॉट मिलना चाहिए अपने को, तब हमको सेटिस्फेक्शन होता है कि मैंने कुछ ढंग का अच्छे से कुछ पढ़ा है। वरना क्या होता है कि तू गैप में जो आवर्स लेता है कि एक घंटा इतने बजे पढ़ूंगा, फिर वो लेक्चर देखूंगा, फिर एक घंटा और पढ़ूंगा, ये टुकड़ों में पढ़ाई नहीं होती। हाँ, कंटिन्यूटी चाहिए। अब सर कंटिन्यूटी कहाँ से लाए, दिन भर ये जूम लेक्चर वाले ये लोग सब हमको परेशान करते हैं। बिल्कुल नहीं घबरा, तेरे पास ट्वेंटी फोर आवर्स है। बताऊँ कब का शेड्यूल तुझे फेवर करेगा? देख, जो रात का खाने का टाइम है ना, उसको थोड़ा जल्दी कर, सात साढ़े सात आठ बजे तक अपना खाना निपटा ले। मान ले घर में खाना टाइम पे नहीं बन रहा है, अपने घर का है, हर घर का एक हैबिट होता है ना, किसी के घर में जल्दी बनता है, किसी के घर में लेट होता है। तो मम्मी या पापा को बोलो कि मेरा खाने का शेड्यूल थोड़ा जल्दी करो, मुझे पढ़ाई के लिए बैठना है। आठ या आठ पंद्रह तक अपना खाना निपटा लो, ठीक है। खाना खा के थोड़ा सा घर में ही दो तीन चार पाँच दस स्टेप वॉक वगैरह कर लो और शार्प एट थर्टी को पढ़ने बैठ जाओ। बैठना पड़ेगा ना सर, साढ़े आठ बजे तो दुनिया जाग, तो दुनिया से तेरे को क्या लेना है, जो अपनी पढ़ाई करनी ना, साढ़े आठ बजे बैठ जा। और बहुत दिक्कत आ रही है ना तो नाइन ओ क्लॉक लास्ट है, तो नाइन ओ क्लॉक बैठ सकता है पढ़ने, सोच ले तो ये वीडियो को आगे देख, वरना रहने दे, मेरा शेड्यूल तेरे कुछ काम का नहीं है, ठीक है। तो शार्प साढ़े आठ बजे जो बच्चा बैठ गया वो बेस्ट प्रिपरेशन होगी उसकी। साढ़े आठ बजे बैठ जाओ दबा के मस्त, बारह एक डेढ़ बजे तक पढ़ो, कौन रोक रहेगा। जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता जाएगा तो इसके अंदर इन्वॉल्व होता जाएगा, तेरी इन्वॉल्वमेंट से तुझे टाइम का पता ही नहीं चलेगा। तो एक डेढ़ बजे तक पढ़ लिया अपना जो भी टारगेट है, तो कितना टाइम मिला तेरे को, समझ, तुझे पाँच घंटे का एक स्लॉट मिल गया ना। ये स्लॉट तुम्हारी लाइफ में अभी नहीं है, इसलिए तुम्हारा पढ़ाई का प्लानिंग नहीं हो पाता है। आपको जो कंटिन्यूस एक स्लॉट चाहिए ना, वो ये मिलेगा। साढ़े आठ बजे बैठ, डेढ़ बजे दो बजे तक पढ़, पाँच साढ़े पाँच घंटे का स्लॉट मिल गया, फिर सो जा बिंदास। सो के सुबह सात साढ़े सात बजे तक तो उठ सकता है, इतनी नींद तो काफ़ी है। सात साढ़े सात बजे, अरे तू आठ बजे उठ रे जा, मजे कर, सोहम सर के राज में जलसा कर। आठ बजे उठ, आठ बजे उठा, आधे घंटे में अपना चाय नाश्ता नहाना निपटाना होता है। साइंस का बच्चा दो दो घंटे वेस्ट नहीं करता है टाइम, है ना। कैसे भी करके सुबह साढ़े आठ बजे फिर अपना स्लॉट चालू कर दे, दबा के बैठ जा, एक डेढ़ बजे तक पढ़ डाल, बिल्कुल। बीच में भूख लगता है थोड़ा ये चाहिए तो मम्मी डैडी को बोल के रखने का ना कि मैं पढ़ रहा हूँ, कुछ नाश्ता रख के जाना, तो रख के जाएंगे, खाते जाओ पढ़ते जाओ। लेकिन फिर तुझे एक कंटिन्यूस शेड्यूल मिल रहा है साढ़े आठ से डेढ़ का, जो तू मिस नहीं करना, है ना। फिर डेढ़ बजे से लेके रात के साढ़े आठ के बीच में तेरा जो भी जूम लेक्चर्स हैं, ये है वो है, होमवर्क है, वीडियो देखना, वो सब निपटा, खेल ख़त्म कर। वो टाइम ऐसा है तो डिस्टर्ब भी होगा तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन पूरे दिन में दो स्लॉट ऐसे हमको चाहिए जब हम पाँच पाँच घंटा बैठ सके एक ही जगह पे, तब दमदार सेटिस्फेक्शन वाला पढ़ाई होता है, तब हमसे पढ़ाई कवर अप होता है। वरना तो तेरे से बहुत बड़ा है तेरा सिलेबस, ख़त्म ही नहीं होगा। हाँ समझा। अब देख बच्चा फंसता कहाँ है। कुछ बच्चे होते हैं फुल नाइट पढ़ाई का आदत है। फुल नाइट मतलब जैसे रात को दस ग्यारह बजे पढ़ने बैठेंगे और तीन चार बजे तक पढ़ेंगे। वेरी गुड, बढ़िया पढ़ रहे हैं भाई, बच्चा तो लेट तक पढ़ रहा है, ओ हो हो बढ़िया। अब चार बजे तक जागने के चक्कर में सुबह तुझे उठने में दस ग्यारह बज जाते हैं, तो सुबह का पूरा स्लॉट गया तेरा, जो फ्रेश माइंड का, तो पूरा स्लॉट लॉस्ट हो गया। दस ग्यारह बजे उठेगा, खाएगा पिएगा, बारह साढ़े बारह बज गया, फिर वही जूम के लेक्चर्स, वही टीचर्स का ये वो प्रेशर, फिर तेरी रात हो जाएगी, तुझे पता ही नहीं चलेगा पूरा दिन कहाँ चला गया। सुबह छः बजे जो दिन स्टार्ट होता है, रात के आठ बजे तक का जो स्लॉट होता है, फोर्टीन आवर्स तेरा वेस्ट हो गया, तुझे पता भी नहीं चला। और एंड ऑफ द डे रात को तू टोटल मारेगा ना तो पता चलेगा इन फोर्टीन आवर्स में मैंने कुछ नहीं किया। तो फिर क्यों रात को तीन चार बजे तक खींच के सुबह दस ग्यारह बजे उठना, है ना। थोड़ा कम कर, एक डेढ़ बजा, फिर सुबह आठ साढ़े आठ को फिर बैठ जाने का और कंटिन्यूज एक डेढ़ बजे। तो दो बार तुझे पाँच पाँच घंटे का जो स्लॉट मिलता है ना, वो स्लॉट तुझे सेटिस्फेक्शन देगा पढ़ाई का, हाँ है ना, ठीक है। तो आई होप तुझे वीडियो अच्छा लगा, मज़ा आया तो कमेंट में लिख के अरे सर जोरदार धांसू मोटिवेशनल वीडियो था। मोटिवेशन कुछ नहीं, पढ़ाई का आइडिया दे रहा हूँ कि ऐसे पढ़ाई, मैं तो ऐसे करने की पढ़ाई के फेवर में हूँ कि मुझे चौबीस घंटे के अंदर कहीं तो ऐसा दो स्लॉट चाहिए जो कंटिन्यूस पाँच छः घंटे मुझे बिठाए, ताकि मेरी दस बारह घंटे की पढ़ाई कम से कम कंटिन्यूस हो जाए। कंटिन्यूटी होता है ना तो मज़ा आता है। हाँ, अब रही बात पढ़ाई करने का मन नहीं करता है तो ये गलत है, ये गलत है। ओके देख दोस्त, एक और चीज़, हम है ना शॉर्टकट्स ढूंढते हैं, हम सिर्फ ख्यालों में अजम्पशन बनाते हैं कि मेरा इतना हो जाएगा उतना हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। पढ़ाई को है ना तू सीधा कंपेयर कर, अपने पुराने ज़माने में ऋषि मुनि होते थे ना, हाँ, वो ऋषि मुनि लोग को मतलब ईश्वर प्राप्ति करनी होती थी, दे नीडेड गॉड कि हमको भगवान से मिलना है, तो क्या करते थे वो लोग, वो लोग कंटिन्यूस जाके जंगल में वो पहाड़ों पे कहीं ना कहीं बैठ जाते थे और फिर तप करते थे। और उस तप के दरमियान उनको बारिश, ठंडी, सर्दी, अंधेरा कुछ डगमगा नहीं सकता था। वो कंटिन्यूस तप करते थे और भगवान दिखते थे उनको। ऐसा हमने बचपन से सीखा है अलग अलग जो स्टोरीज देखी है डिवोशनल स्टोरीज हमने रामायण, महाभारत, बाइबल, गीता, कुरान, सब जगह हमने ज़्यादातर यही सीखा है ना कि ओल्ड टाइम में ऋषि मुनि लोग ऐसा मतलब भगवान को, गॉड को प्राप्ति के लिए जाते थे विदाउट एनी डिस्टर्बेंस। तो तू भी समझ, ये साइंस का पढ़ाई वही है। हाँ, अपने आप को ऋषि मुनि समझ, बैठ जा, भगवान मिलेंगे, जहाँ चाहेगा वहाँ एडमिशन मिलेगा, लेकिन तप तो करना पड़ेगा ना। बिना तपस्या के तो ईश्वर नहीं मिलते थे। अपने को दिखते हैं भगवान? नहीं दिखते, क्योंकि अपन तप नहीं करते हैं। और ऋषि मुनि को दिखते थे क्योंकि वो लोग तप करते थे, है ना। अपने आप को तपाना पड़ता है तो तेरी मन चाही जगह पे एडमिशन मिलता है कि मुझे आईआईटी में एडमिशन लेना है, मुझे एनआईआईटी में लेना है, मुझे ये कॉलेज में लेना है, वो उस कॉलेज के अकॉर्डिंग तप करना शुरू कर। तप मतलब ये पढ़ाई, तो तुझे भगवान मिलेंगे एडमिशन के रूप में। ठीक है, अच्छा लगा ना वीडियो? तो कमेंट में लिख कि सर और ऐसा एक वीडियो बनाओ मोटिवेशनल, तो ये वीडियो हिट जाएगा तो बैक टू बैक इससे भी धांसू तेरे लिए जो बहुत ही काम आएगा ऐसे एक और वीडियो बनाता हूँ जिसमें मैं पूरा सब्जेक्ट वाइज तुझे हेल्प करूँगा कि कौन से सब्जेक्ट को कब क्या वक्त देना चाहिए। ठीक है, टेक केयर, बाय।